पूर्य मुख्यमंत्री दिग्वजय सिंग ने कहा कि यदि कॉंग्रेस के लिए सबसे कमजोर सीट मानी चाहे तो वो सीट बागली विधानसवा सीट है केवल 1998 में पहली बार यहां से कॉंग्रेस प्रतनी भी जीते थे इसके बाद से यहां पर कोई कॉंग्रेसी नहीं जीता है वहें दिग्वजय सिंग ने कहा कि भाजपा पर दीपक जोशी की अंदेखी करने का आरोप लगाते विए कहा कि भाजपा ने उनके पिता के साथ गलक किया और उनके साथ भी गलक किया पूरु मुख्यमंत्री दिग्वेजा सिंग ने कहा कि पूरु मुख्यमंत्री कैलाश जोशी को भारत की राजनीत में कभी सम्मान नहीं मिला। छोटे छोटे राजनीताओं को पद्मश्री पद्मभुशन दिया गया। लेकिन इतने बड़े राजनीती के संत मानेज राने कैलाश जोशी को कोई सम्मान नहीं दिया गया। पूरु मुख्यमंत्री दिग्वेजा सिंग ने कहा किंभाषपा ने के साथ व्योहार किया वैसा ही व्योहार उनके बेटी दीपक जोशी के साथ भी किया गया। कोरोना काल के समय जब दीपक की पत्नी बिमार थी तब उनकी पत्नी की इलाज करवाने के लिए भाष्पा ने कोई मदद नहीं की पूर्य मुख्यमंत्री दिग्विजे सिंह ने कहा की मुख्यमंत्री शिवराश सिंग चोहान के पास 9.5 करोन की संपत्ति कहां चेये इसका जवाब मुख्यमंटरी चौहां दिन, इनकी सरकार में व्यापम से लेकर तमाम घोटाले हुए, ये घोटालों से भरी सरकार है कि छोटे प्राज नेताओं को पर्मुषरी, पर्मुशन, पर्मुशन दे जाता हुए, कहला है जोशिक की कुर्सन को अलगा करें, कभी भी भी आठी नेता पर्मुशन की सरकार में, इनकी का नाम पर्मा कवाट के लिए परुशांसा भी नहीं है। पूरी मुख्यमंत्री देविजाग सिंग ने कहा कि भारत में नया संसत भवन बनाने की कोई जरूरत नहीं थी, और बन गया था तो उसका उधगाटन राश्टरपती को करना चाहिए था, लेकिन प्रधान मंत्री मोधी को खुद की महिमा मंदन करने की आदत है, इसलिए संसरी लोगतन प्रणाजी लायक में, यूके में, इंग्लेंड में, और वहां का भवन हमसे भी पुराना है, बनाए होगा, उसके सारे लोग वैड़ में नहीं पाते, लेकिन वो परंपरा को अपनाते हुए, और परंपरा को अपनाते हुए, वो आज भी उसी पे अपनात, संसरी कार्य करते हुए, लेकिन बोदी टीः को अपते आप को महमंद करने का रोग है, रोग, कोसरी कि कोरवाई हो, भीना महामेंर राश्ट्रती के, मंद्यूणी के, शानकानी के, पिसह की, नहीं, नया संसर्वण भवन बन रहा है, तो उसका जातन पर्षिलाइर नहीं कर वहें पूर्मंत्री दीवपक्स जोशी ने कहा कि जिस नैतिक्ता के आधार पर भाश्वा बनी थी वो नैतिक्ता पार्टी में बची नहीं है जोशी ने कहा कि मैं अपनी कुछ मागों को लेकर मुख्यवंत्री शिवराज के पास गया था लेकिन मुख्यवंत्री चौहार ने श्राप के इस्वारप को लेकर उनकी बातों को लेकर में बुक्रती की पार शुना को अधया वी जफ़ादी कास कि पिश्रम जिकेशती और में यही कहा आप मेरे के लिए खुश्मत मैं कुछ बरना भी नहीं चाहता है आप मेरे पिटाजी की कुछ बाते तो कुछ बाते हैं एक बात हो चाहते थे कि भागली जिला परिवार साथ है और अगर ये दो परिवार साथ हो गए ये दो परिवार बागली विदान सभा की शायद पेचान रही है मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवशकता भी नहीं है 10 जून को पहली किस्त बेहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपेया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्प लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नियूज